Hello, good morning to all of you. जय हिंद, आप सभी का स्वागत है इस session में। This is mad over maps. Mad over maps के माध्यम से हम कोशिश कर रहे हैं अपने सारा ज्योग्राफिकल लोकेशन देखने का। We are also trying to understand that where geography can have its legs. Environment, across disaster management, IR, इन सब में geography का एक बहुत बड़ा रोल है and we are trying to see that. This is Chandramouli in front of you and I welcome you to this session. और आप हमें देख रहे हैं क्रैक UPSC CSE के सबसे बड़े एक प्लेटफॉर्म पे, जहां पे हर वो महान एजुकेटर जो आप कहीं ना कहीं देखते होंगे, आज वो यहाँ पे है already. This is mad over map session 32 and this is my Telegram channel link. अभी भी अगर कोई लोग ज्वाइन नहीं किए हैं तो वो कर लीजिए Telegram channel link. This is perhaps Chandramouli sir for UPSC, और आप इसको कर लीजिए। यहां से आप सीधे पहुंच सकते हैं ग्रुप में। From the group also you can find me directly, और या फिर आप डायरेक्टली चंद्रमौली सर करके ढूंढ सकते हैं टेलीग्राम पे। I will be there. कोई भी क्वेश्चन हो आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। And uh, if you have any queries or your friends, relatives have any query, this is my number 7825860244. आप दे सकते हैं किसी को भी, so that they can have a, a maybe chat or something. और हम काफी कुछ ऑफर चल रहा है जो हम आपको बताने वाले हैं। देखिए, this has been extended to 19th of February. So आपका ये प्लस कॉम्बो और आइकॉनिक कॉम्बो जिसको भी लेना है वो अभी ले सकता है। 12 महीने के अगर आप लेते हैं तो 45757 है, 45757 फॉर 12 मंथ्स और कॉम्बो है। और ये कब मिलेगा? जब आप CMC कोड लगाएंगे। वैसे ही आइकॉनिक कॉम्बो है where you get mentor support, my support. 63195 है आपका, जीएस और ऑप्शनल दोनों मिल रहा है आपको पूरे एक साल के लिए 63195 पे। आज बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है CMC कोड पे। और टेस्ट सीरीज देना बहुत जरूरी है, तो जिनको भी टेस्ट लेना है और लगातार देते रहना वो ये Subscription ले सकते हैं। बहुत बढ़िया ऑफर भी चल रहा है, 50% ऑफ है अंटिल 53, 23 फेब। CMC कोड आप जैसे ही लगाएंगे एक एक्स्ट्रा आपको सरप्राइज डिस्काउंट मिल जाएगा। तो टेस्ट लगाना जरूरी तो है, आप ये सब जानते हैं, आप कोशिश कर सकते हैं। और 27 तारीख को सब लोग एकत्रित हो जाइएगा। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है लिंक, आप उस पर क्लिक करेंगे, एनरोल कर लीजिए और वहां पे एनरोलमेंट कोड डाल दीजिएगा CMC, so that I can get your score card. और आपको ये गिफ्ट तो बहुत अच्छे मिलेंगे ही मिलेंगे, इससे ज्यादा आपको देखना है कि मुझे रैंक क्या मेरी आ रही है और असेसमेंट मेरा क्या है। फिजिकल geography प्लस कोर्स पे ऑलरेडी चल रहा है, जिनको प्लस कोर्स या कॉम्बो कुछ भी लेना है वो आज ले सकते हैं, बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है। CMC is my code. And iconic subscription में आपको मिलता है personal coach, one is to one live mentorship, mains question answer practice, study planner and open house with educators. तो आप इसके लिए भी देख सकते हैं। And I would like to start today's session with a very positive thing and that goes like yoga चित्त वृत्ति निरोध। बहुत हम योग के बारे में सुनते हैं। I perhaps have taken yoga as something different. योग का मतलब होता है कि your mind perhaps takes you lot of places. आप पढ़ रहे होते हैं geography पर लेके चला जाएगा, इकोनॉमी में लेके चला जाएगा, मे बी और पर्सनल लाइफ। तो आपको बार बार सोचना होगा कि मेरा योग मतलब मेरा अभ्यास जो चल रहा है, and that is about controlling this mind. तो चित्त वृत्ति निरोध, that means आपका ये बार बार मैनिफेस्ट होता है, it gets modified. So that is when you have some concentration. जब आप योग करते हैं तो आप कंसंट्रेशन करते हैं किसी एक पॉइंट पे, और शायद वो पॉइंट फिर आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा।
And that will be our idea. I hope you can listen me out. Just let me check. Yeah, so I think it is uh, audible to all of you. Good morning, good morning, जय हिंद, सभी का स्वागत है, सभी का स्वागत। देखिएगा आज कुछ हम लोग इंपॉर्टेंट चीज करने जा रहे हैं और जैसे जैसे चीजें याद रखिएगा, आज आपको हम कुछ चीजें बताने वाले हैं। इस क्लास का लिंक आप टेलीग्राम पर शेयर कर दिया करो। अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए अभी अभी जो कोई है अगर टेलीग्राम में तो अभी तो डाल दे, क्योंकि अभी हम नहीं डाल पाएंगे, अभी डाल दीजिए आप। चलिए, तो I hope it is audible and let's start session with a very important. देखिए अभी तक हमने बहुत ब्रॉडली चीजों को देखा था, हमने गंगा देख रखा है, महानदी देख रखा है, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी देख रखा है, नर्मदा, तापी भी देख रखा है, ब्रह्मपुत्रा, इंदस भी देख रखा है। पर क्वेश्चन जरूरी नहीं है कि इन्हीं मेजर रिवर से आए। The questions can come from maybe your rivers that are really important for us, और वो हो सकता है इतना लेंथ ना हो, हो सकता है वो कहीं छोटी एरिया में बहती हो, तो वो नदियां भी हमें देखनी होंगी। इसमें पहला नाम याद आता है river Damodar, river Damodar, river Damodar. अब देखिएगा आपकी गंगा जी तो बह के ऐसे निकल रही थी and perhaps it would have taken this course, और ये ऊपर उठ के आपका पूरा ऐसे जा रही थी, और एक इसका जो डिस्ट्रीब्यूटरी है वो यहां आ जाएगी। अब यहीं पे आपको रिवर दामोदर का एक बहुत अच्छा रोल मिलेगा। River Damodar that is perhaps your called as the sorrow of Bengal, sorrow of Bengal इसको इसलिए कहा जाता है because it has been, जैसे आप कोसी को जानते हैं, Kosi is called as the sorrow of Bihar, क्योंकि इतना फ्लड होता है, इतना कोर्स चेंज उसका होता है। The same had been with Damodar. तो जहां पे भी बहुत ज्यादा कोर्स चेंज होता है, there we try to put up some projects, और हमने दामोदर पे काफी प्रोजेक्ट लेके आए जो अभी हम आपको बताएंगे। पर आज के लिए याद रखिएगा, Damodar is the river that perhaps flows in this direction, और यहां पे आके जो पॉइंट आपका दिख रहा नहीं, ऐसे मिल जाएगी। This is your river Damodar. निकलती कहां से याद रखिएगा, this comes out from the Palamau hills. Palamau hills कहां है बता दीजिए जल्दी से, आपको पता है। द पालामाउ हिल्स, छोटा नागपुर आप सबको पता होगा, द छोटा नागपुर प्लेट्यू, छोटा नागपुर प्लेट्यू आप सबको पता है। Yes, it brings floods. Palamau hills, Chota Nagpur plateau, वहां से निकलती है and it flows through a rift valley. ये याद रखना है, रिफ्ट वैली। यही रिफ्ट वैली बनने की जो बात है, this rift valley has perhaps blessed this whole region of Jharkhand, और ये वेस्ट बंगाल, ये पूरा एरिया जो है यहाँ पे आपका, this is so rich in your coal beds और द कोल सीम्स। यही रीजन है कि ये कोल बेड और कोल सीम्स में बहुत ज्यादा हो चुकी है, क्योंकि रिफ्ट बना है। रिफ्ट जहां बनता है वहां पे जितना वेजिटेशन रहा होगा सब धंस चुका है and the rivers are flowing over this. तो यहां पे हमारा अच्छा कोयला मिलने लगा है। This is Palamau hills, Jharkhand, बिल्कुल सही बात है।
पालामाऊ आपका झारखंड है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं जो छोटा नागपुर प्लेट्यू वाला पूरा पार्ट है आपका, this is perhaps a very rich part of your country's mineral bed, mineral resource. और आपका दामोदर सीरीज है, Damodar is a river also and there is a Damodar series of coal. Coal यानी कि कोयला का आपका दामोदर सीरीज है जो कि बनता है एक समय में, and because of these rifts we have the good coal seams here. Clear हो गया सबको? ये जाके जुड़ जाएगी आपको हुगली को। हुगली क्या है? हुगली इज द डिस्ट्रीब्यूटरी, ये आपका गंगा का पानी डिस्ट्रीब्यूट कर रही है और यही आपका बह रही है वेस्ट बंगाल से। तो ये हुगली में जाके जुड़ जाएगी, ये हुगली में जाके जुड़ जाएगी। This is your Damodar river, Damodar river. Clear है? अब कुछ इसका ट्रिब्यूटरीज देख लीजिए, वैसे तो बहुत ज्यादा याद आप नहीं रख पाएंगे और देखना जरूरी भी नहीं, एक दो नाम बस हम देख लेते हैं। Our river Damodar perhaps is flowing like this और जाके जुड़ जाती है आपका ये, this is your Hooghly, this is your Hooghly. अब एक बहुत अच्छी इसमें रिवर जाके जुड़ती है जो इसकी लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, जिसका नाम है रिवर बराकर, रिवर बराकार या बराकर, रिवर बराकार आप याद रखिएगा, river Barakar is the longest tributary of river Damodar और ये जाके जुड़ती है आपके दामोदर पे। एक बहुत बढ़िया नाम हम आपको बता रहे हैं, उसको याद रखिएगा, that is your Maithon. Maithon is a project, is a dam on this river Barakar and near to the confluence of it with Damodar. इसका नाम है मैथन। पेपर में साफ आएगा, यूपीएससी में आ सकता है, पीसीएस में तो बार बार आएगा। रिवर मैथन, हाँ आप देखिए नाम आने लगा, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए मैथन देख लिया। एक और देखिएगा, एक बराकार के ऊपर के हिस्सा में आप देखेंगे तो एक और डैम है जिसका नाम है Tilaiya, Tilaiya dam. This is my Tilaiya dam. आप आगे बढ़ गए मैथन, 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 ठीक है, आगे बढ़िए। तो रिवर क्या है, बराकर या दामोदर जो भी आएगा आप समझ सकते हैं। आगे बढ़िए, दूसरा आपका रिवर आ गई Konar, this is your river Konar, Konar river हो गई। आगे बढ़िए, एक दो रिवर और है पर हमें याद रखने का इतना जरूरी नहीं है। हाँ जमुनिया, वेरी गुड जमुनिया। अब ये सब इसको जोड़ेंगी पर हमको कुछ नाम याद रखने हैं। बराकर, कोनार, जमुनिया, ये जमुनिया इज देयर. एक घरी भी है, घरी, जमुनिया घरी, तिलैया डैम, बराकर डैम आपको याद हो गया। अच्छा अब एक नाम देखिएगा जिसका नाम है Panchet dam, the Panchet dam. ये पंचेट आपका डैम है, पंचेट डैम सुने होंगे, नाम काफी आता रहता था, पंचेट डैम काफी आता रहता है। तिलैया, मैथन, पंचेट डैम, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना होगा। Tilaiya, Barakar has Maithon and the Panchet dam.
हाँ, अब इतना देखिए बात है ना, बहुत ज्यादा याद रखेंगे तो याद भी नहीं होगा और उसका कोई यूज नहीं है, यूजेबिलिटी नहीं है। बस वर्थ देखिए उसका कितना है, अगर वो आने की उम्मीद होगी तो हम जरूर बता देंगे, तो नहीं है। अब ऐसे बहुत छोटी छोटी रूप नारायण है, कंसबाती है, बहुत है rivers, पर इतना याद नहीं रखना है। कंसबाती पे डैम है इसलिए याद रख सकते हैं। कंसबाती डैम भी है, कंसबाती रिवर भी है, कंसबाती रिवर भी है, और ये सब यहीं से जुड़ रही है। कंसबाती डैम भी है, कंसबाती। आपको जो मेन याद रखना है, रिवर दामोदर का कहां से निकलती है, आपका आपको हमने बता दिया है पालामाऊ, और आपका ये छोटा नागपुर प्लेट्यू याद रखिएगा। क्वेश्चन हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इस बार जो क्वेश्चन आया और लगभग अब आ रहा है कि सोर्स पता होना चाहिए। सोर्स देखिएगा, आपको एक्सेप्शन देखना है, ये छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकल रही है, तो अगर छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकल रही है अगर ये रिवर, तो आपका ये तो तय हो गया कि ईस्टर्न घाट से कोई इसका संबंध नहीं है, ये आपका ऊपर ऊपर से निकल जा रही है और यहां गिर जा रही है जाके। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहीं नीचे ना हो। क्लियर हो गया ये चीज आपको? क्लियर हो गया? Any problem if you have got, कोई दिक्कत बताइएगा। Damodar is the Ruhr of India. हाँ, पूरा रिच एरिया ना, तो बिल्कुल ये पूरा आपका जो बेसिन है ना, पूरा जो बेसिन है that is called as the Ruhr. Ruhr आपका जर्मनी का पार्ट है, and that's Ruhr is perhaps industrially resource based सबसे, इसी पे तो लड़ाई भी आप काफी समझ सकते हैं कि होती हुई थी। ठीक है, अगर नाम याद रखना है तो बराकर याद रखिएगा, बराकर, कोनार, जमुनिया और कंसबाती, कंसबाती, ये चार नाम याद रखना है बस। अब इससे ज्यादा इसमें कुछ आने की उम्मीद है नहीं, इससे ज्यादा कुछ आने की उम्मीद है नहीं। चलिएगा, अगर आपको ये चीज याद हो गई तो हम आपको एक आइडिया देना चाहते हैं। देखिएगा, ये रिवर दामोदर तो हो गई, ये आपको तय हो गया, this is my river Damodar. अब दामोदर से थोड़ा और नीचे बढ़ते हैं तो एक रिवर आती है जिसका नाम है सुबर्णरेखा। सुबर्णरेखा रिवर आती है, सुबर्णरेखा। हम आपको बस ओरिएंटेशन दिखा रहे हैं ताकि आपका रहे यहां पे दिमाग में कि कैसे करना है। सुबर्णरेखा आती है, सुबर्णरेखा से और नीचे बढ़ेंगे आप, और आप उड़ीसा में तो अब आ ही चुके हैं क्योंकि सुबर्णरेखा आपका ऊपर वाला टॉप पार्ट हो जाएगा, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा वाला पार्ट हो जाएगा सुबर्णरेखा। आप और नीचे आइए, आप पहुंच जाते हैं, बहुत दो इंपॉर्टेंट रिवर आती हैं जिसका नाम है, कौन बताएगा, जिसका नाम कौन बता सकता है? आप नीचे आ रहे हैं, दामोदर, सुबर्णरेखा, नीचे आइए, क्या आ गया है बताइए। दो रिवर है, Brahmani और Baitarni, ये तो सबको याद हो सकता है, Brahmani Baitarni, Brahmani Baitarni. सीक्वेंस दिखा रहे हैं, दामोदर, सुबर्णरेखा, Brahmani, Baitarni आपको याद हो चुका है, पर आपको यह याद नहीं है कि बुद्धल बंगा कहां है, where is Budhal Banga river. कौन बता सकता है कि बुद्धल बंगा रिवर कहां है? हम इसलिए बता रहे हैं ये रिवर का नाम कि आने की उम्मीद है। बुद्धल बंगा रिवर कहां है, कौन बता सकता है? बुद्धल बंगा, हाँ, पहले बुद्धल बंगा बताइए फिर आगे चलेंगे। वेयर इज बुद्धल बंगा, किसी को पता है क्या? देखिए दामोदर सुबर्णरेखा तो तय हो गया, Brahmani Baitarni भी तय हो गया, तो बुद्धल बंगा हमारा कहां हो सकता है? Where could be this Budhal Banga? अच्छा नहीं नहीं, देखिए ओरिएंटेशन याद रखिए, ओरिएंटेशन याद रखिए है। हाँ उड़ीसा में है, उड़ीसा में ही है, उड़ीसा में ही है, in between Subarnarekha and Brahmani. ये एकदम सही बात है। देखिएगा आप दामोदर से नीचे आए सुबर्णरेखा, सुबर्णरेखा पे जब आप दो इंपॉर्टेंट रिवर पे जा रहे थे जिसका नाम है Brahmani और Baitarni, आप क्रॉस करके जाएंगे एक रिवर जिसका नाम है बुद्धल बंगा। ये देखिए ये है हमारी Budhal Banga, this is the Budhal Banga river, Budhal Banga या बुद्धल बंगा रिवर। याद रखिएगा, हम आपको इसलिए बता रहे हैं, हाँ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम आपको जब नेशनल पार्क वैसे पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे कि कौन कौन सा किस पे है। बिल्कुल सही बात है। ईस्टर्न घाट का जो आपका चालू हो जाता है, ईस्टर्न घाट परहैप्स आपका बुद्धल बंगा निकलती है ईस्टर्न घाट से। आप देखिएगा दामोदर, सुबर्णरेखा, बुद्धल बंगा, अब Brahmani Baitarni, अब आता है Brahmani Baitarni. अब इसके बाद तुरंत आ जाएगा आपका महानदी। अब इसके बाद आपका आ गया Mahanadi river. Now comes your Mahanadi. Mahanadi के और नीचे जरा सा जाएंगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है जिसका नाम है, छोटी सी रिवर है जिसका नाम है ऋषिकुल्या रिवर। ऋषिकुल्या, कुलिया भी कहते हैं, ऋषिकुल्या, ऋषिकुल्या या ऋषिकुल्या। ऋषिकुल्या याद हो गया सबको। दामोदर सुबर्णरेखा बुद्धल बंगा, दामोदर सुबर्णरेखा बुद्धल बंगा, Brahmani Baitarni सबको याद हो गया। ये दोनों कॉन्फ्लुएंस करेंगे अभी बताएंगे। फिर महानदी आपने देख रखा है, फिर आगे आपका ऋषिकुल्या, ऋषिकुल्या तक सब पहुंच गए। जरा साहब ये भी बता दीजिए कि सर एक और नाम याद आ रहा है, वंशधारा। वंशधारा भी कहीं आसपास है क्या, कि पहले अभी रुक के यही बात कर लें? कहीं वंशधारा भी याद आ रही है सर, यहीं पे कहीं थी वंशधारा। वंशधारा रिवर भी कहीं आसपास दिख रही थी, कौन बता सकता है? हमने बात किया है वंशधारा कहां है, वंशधारा रिवर कहां है, कहां है, किस तरफ है? क्या ऋषिकुल्या के बाद अब हम वंशधारा में घुसने वाले हैं? Who will let me know this? Where is Vamsadhara river? Damodar, Subarnarekha, Budhalbanga, Brahmani, Baitarani, Mahanadi, Rushikulya कहां है? हाँ, बिलो महानदी और बिलो ऋषिकुल्या। ऋषिकुल्या भी अब आपको मिल गई, इसके भी नीचे चलिए, अब आपको दिख जाएगी वंशधारा।
This is your Vamsadhara, the Vamsadhara river, the Vamsadhara river. हाँ, मतलब वंशधारा किसके बीच में है? महानदी, और नीचे कौन सा होगा? गोदावरी। महानदी और गोदावरी के बीच में क्या है? वंशधारा है। ये आपको हमने बताया था। I hope I have told you this. ये एक फैशन है, ये एक तरीका है याद रखने का, चीजों को बार-बार करने का। अभी यहीं रुकते हैं, थोड़ा देर के लिए संभलते हैं, चीजों को देखते हैं। कुछ जो इसमें इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं हम आपको बताना चाहेंगे। दामोदर आपने देख लिया है, दामोदर के आप नीचे बढ़ते हैं, सुबर्णरेखा नीचे बढ़ते हैं, थ्री बी, कहीं थ्री डी पढ़ाए थे हम आपको? थ्री डी आपको याद है? थ्री डी बोला मैं डॉन हूं, ये थ्री डी बोलता है सर मैं बे ऑफ बंगाल में जाना चाहता हूं। वो थ्री डी बोलता है कि मैं एक ब्लैक सी में जाना चाहता हूं। ये थ्री बी बोलता है that I want to go in Bay of Bengal. याद आ गया? थ्री डी कौन सी थी? डॉन, नाइपर, नाइस्टर, कौन सी थी? डॉन तो बाद में थी, और बताइए। Danube, yes, Danube, Dnieper, Dniester, Danube, Dnieper, Dniester और आपका डॉन। देखिएगा बार बार शायद आपका रिवीजन भी हो जाएगा इसी माध्यम से, तो चीजें यहां बैठी रहेंगी आप लोगों के। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। आज थोड़ा दामोदर आपने देख लिया है, सुबर्णरेखा का बात कर लेते हैं। सुबर्णरेखा रिवर, वैसे तो बहुत ज्यादा कुछ नहीं बताने को, पर सुबर्णरेखा रिवर देख लेते हैं। कहां से निकला? फिर से आपका रांची प्लेट्यू, ये हमारा रांची प्लेट्यू बड़ा इंपॉर्टेंट, रांची प्लेट्यू से निकला। क्या ये सुबर्णरेखा जो रिवर है ये बाउंड्री बनाएगी between your Odisha and West Bengal? West Bengal और इसके बीच में क्या ये बनाना चाहेगी boundary? Does it make a boundary between Odisha and West Bengal? कौन बताएगा? कौन बता सकता है? कौन बताएगा? यस यस, ये याद रखिएगा, yes it makes, it makes a boundary between Odisha and West Bengal. Odisha और वेस्ट बंगाल के बीच में बाउंड्री बनाएगी। Yes, very correct, very correct. अब इतना बता दिए तो एक और बता दीजिए, तो क्या ये वेस्ट बंगाल और झारखंड के बीच में भी बॉर्डर बना रही है? क्या ये वेस्ट बंगाल और झारखंड के बॉर्डर से भी गुजर रही है? बताइएगा। Does it also make a border between Jharkhand and West Bengal? देखिएगा, I am trying to set in images in your head कि कौन कहां है। रांची प्लेट्यू से अगर कुछ निकल चुका है तो ये क्या बॉर्डर बनाने की उम्मीद है? देखिएगा इसका फ्लो लगभग ऐसा होता है, ये फ्लो लगभग ऐसा है, ये थोड़ा सा ऊपर एक बॉर्डर बनाएगी। हाँ, तो ये बाउंड्री बनाती है between your Jharkhand and West Bengal also, और फिर ये जब नीचे बह के आएगी तब आपका बॉर्डर बनाएगी ओडिशा और आपका वेस्ट बंगाल के बीच में। मतलब इतना ऊपर नहीं, इसको नीचे कर लेते हैं इस पार्ट पे।
हाँ बिल्कुल याद रखिएगा, वेस्ट बंगाल उड़ीसा इसके बीच में बॉर्डर बनता है एंड दिस सुवर्णरेखा मेक्स दिस। एक नाम याद आ रहा है जिसका नाम है हुंड्रू, हुंड्रू फॉल्स। हुंड्रू फॉल्स कहां लाई कर सकता है? हुंड्रू फॉल्स कहां लाई कर सकता है? लगभग 100 मीटर की हाइट से सुवर्णरेखा गिरती है, तो क्या सुवर्णरेखा पे हुंड्रू फॉल्स हो सकता है? यस, ये याद रखिएगा। ये हम आपको सिर्फ इसलिए दे रहे हैं क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन, कभी हम पूरा भी वाटरफॉल भी कराएंगे mad over maps में। अभी के लिए देखिएगा हुंड्रू फॉल्स। अभी mad over maps में सारा national park, wild life sanctuary सब कुछ आएगा, याद करने के तरीके के साथ आएगा। बहुत चीजें अभी आनी बाकी हैं, पर हम धीरे धीरे कर रहे हैं ताकि आपके दिमाग में India का पूरा जो नक्शा है अच्छे से छप जाए। ठीक है, याद रखिएगा Hundru falls is on Subarnarekha. अरे याद नहीं आ रहा, धुआंधार भी एक नाम आया था, बड़ा बढ़िया नाम लग रहा था, धुआंधार, सहस्रधारा, धुआंधार, ये कहीं था, आपको याद होगा शायद, हमको तो याद नहीं है पर आपको याद होगा। धुआंधार हमने कहीं देखा था। Dhuandhar was a fall that used to be, that used to be on the river, on the river. कहां चले गए आप? महानदी गोदावरी कहां आ गया? ये महानदी गोदावरी कहां से आ रहा है? ये कैसे पॉसिबल है? हम एक ही चीज बोल रहे हैं और सब लोग सुन रहे हैं, तो महानदी और गोदावरी में धुआंधार कब चला गया? कब का न्यूज है? आज कुछ हुआ है क्या सुबह सुबह? आज का तो अर्थक्वेक का तो पता है कि Jaipur has perhaps felt some waves of earthquake. अरे याद रखिए आपका धुआंधार इज ऑन नर्मदा, जबलपुर। नहीं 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 नहीं, सिर्फ नर्मदा याद रखिए, नर्मदा में है आपका धुआंधार। एंड परहैप्स जबलपुर आपको हम बताए थे, जबलपुर बताए थे आपको, ऐसा क्यों मिस्टेक कर रहे हैं? प्लीज अगर ध्यान से सुनिए चीजों को, लिखते चलिए, नहीं तो याद नहीं होगा। आई रिक्वेस्ट यू ऑल. ठीक है, चलिएगा। आपने देखा है अभी तक दामोदर, सुवर्णरेखा, बुधलबंगा रिवर, इसके बाद आ जाएगी बुधलबंगा रिवर। बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे तो नहीं है, पर आपको बस नाम होना होना चाहिए कि ईस्टर्न घाट से आपका निकलती है बुद्धलबंगा रिवर, ईस्टर्न घाट से बुद्धलबंगा। सीक्वेंस बस आपको याद होना चाहिए, वो बहुत होगा। दामोदर, सुवर्णरेखा, बुद्धलबंगा। अब आ जाइए, अब आ जाइए आपके Brahmani, Brahmani सॉरी Brahmani river.
Brahmani और Baitarni दो रिवर की बात करेंगे। Brahmani रिवर जो बनती है वो दो नदियों को जोड़ के बनती है, दो नदियों को जोड़ के बनेगी। एक का नाम है द साउथ कोयल और एक का नाम है Sankh. The South Koel and the Sankh river, they join, they join near Rourkela, they join near Rourkela, that gives us our Brahmani river, that gives us our Brahmani river. ये याद रखिएगा, आपका confluence of South Koel and Sankh gives us Brahmani river that is originating at Rourkela, that is originating at, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, that is originating at Rourkela. ठीक है, अब देखिएगा, अब आप इस क्षेत्र में आ चुके हैं, अब आप इस क्षेत्र में आ चुके हैं, Brahmani Baitarni ऊपर नॉर्थ उड़ीसा में सब लोग खड़े हो जाइए। नॉर्थ उड़ीसा में ऊपर देखेंगे तो सुबर्णरेखा, उसके नीचे बुद्धल बंगा। अभी आप थोड़ा सा नीचे बढ़ रहे थे, थोड़ा सा ही नीचे बढ़ रहे थे कि आपको लगेगा कि that this perhaps this area is Brahmani Baitarni. अब छोटा नागपुर प्लेट्यू जो आपका था ऊपर चला गया, अब छोटा नागपुर प्लेट्यू ऊपर चला गया है। देखिएगा, अब छोटा नागपुर प्लेट्यू ऊपर चला गया, मतलब it is bound by Chota Nagpur plateau towards its north. कोई डाउट इसमें? कोई भी डाउट है इसमें? छोटा नागपुर प्लेट्यू तो ऊपर चला गया, इसमें कोई डाउट नहीं है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिएगा, ये रिवर ड्रेन होती है, ये रिवर ड्रेन होती है at a point called as Dhamra. Dhamra. अब आपको हमने एक नाम बताया था कभी किसी जमाने में, गहिर माथा, गहिर माथा बीच या गहिर माथा कोस्ट, याद आ रहा है क्या कुछ? गहिर माथा, गहिर माथा किसी को याद आ रहा है क्या? बात किया था शायद कहीं पे ऑलिव रिडली टर्टल्स आएंगे, अपना अरीबाड़ा बनाएंगे, याद होगा आप लोगों को गहिर माथा। हमने आपको दिखाया था कि महानदी इसके नीचे है, महानदी के जस्ट ऊपर वाला एरिया गहिर माथा था। गहिर माथा के ही पास में जाएंगे Brahmani, और अभी जो दूसरी रिवर इसको जुड़ जाएगी जिसका नाम है Baitarni, जिसका नाम है Baitarni. क्लियर हो गया है? Baitarni आपका उड़ीसा से निकलती है, समवेयर नियर योर क्योंझर। इसका नाम है आपका, हिल का एक नाम है गुप्त गंगा। योर Baitarni, ये आपका Baitarni है, ये गुप्त गंगा, गुप्त गंगा हिल से निकलती है, गुप्त गंगा हिल्स। और परहैप्स ये अब आपका देखिए पूरा हिली पार्ट चालू हो गया है, गुप्त गंगा हिल से निकलेगी and somewhere in your Orissa, ये पूरा आपका उड़ीसा में ही रहने वाली है। This is your Baitarani, Baitarani. Keonjhar, from Keonjhar, yes from Keonjhar.
हाँ, अब देखिएगा ये दोनों जाके मिलेंगे एक जगह, और जहां ये मिलेंगे जाके वहां बहुत बढ़िया एक नाम दे दिया गया है, एक रिजर्व एरिया है भितरकनिका। भितरकनिका Baitarni और Brahmani जो पास कर रहे हैं इस कॉन्फ्लुएंस में एक बहुत बढ़िया प्रोटेक्टेड एरिया है, which is your Bhitarkanika, which is your Bhitarkanika. Kaveri, Kaveri नीचे है इसके। Bhitarkanika perhaps is at the confluence of your Brahmani and Baitarni, Brahmani and Baitarni, ठीक है, Brahmani Baitarni के कॉन्फ्लुएंस में भितरकनिका नाम सुने होंगे आप, नाम सुने होंगे, हैबिटेट ऑफ क्रोकोडाइल। और यही अब यहां से चालू हो जाएगा ना भितरकनिका, परहैप्स अब यहां से सब चालू हो जाएगा आपका ऑलिव रिडली का। ये याद रखिएगा, Bhitarkanika the confluence of Brahmani Baitarni, और इसी के आगे जो बीच वाला पूरा पोर्शन होगा ये आपका क्या होगा, गहिर माथा, द गहिर माथा बीच, द गहिर माथा। याद हो गया आप लोग को ना। चलिए आगे। अब इसके बाद हम लोगों ने महानदी रिवर तो देख ही लिया था। We saw how the river Mahanadi perhaps was flowing, और ऐसे करके ऐसे गिर जाएगी। महानदी तो हमने देख ही लिया था। महानदी के बाद एक छोटी सी रिवर थी जिसका नाम था Rushikulya. Rushikulya is also known, ये जहां पे गिरते हैं Rushikulya, that is also known for olive ridley. सारा ऑलिव रिडली के लिए जाना जाता है, द ऑलिव, ऑलिव रिडली टर्टल्स के लिए जाना जाता है ऋषिकुल्या को भी, टर्टल्स पैराडाइज। हाँ ठीक है, तो ऑलिव रिडली टर्टल्स के लिए जाना जाता है ऋषिकुल्या को भी। और नीचे आइए, and then you enter into your Vamsadhara, the Vamsadhara river. ये आपका आ जाता है वंशधारा। वंशधारा ओरिएंटेशन याद रखिएगा, नॉर्थ से साउथ ओरिएंटेशन याद रखिएगा। ये अब वंशधारा आ चुका है, वंशधारा पूरा देखिए हिली एरिया है, पूरा हिली एरिया है, ये पूरा हिली एरिया है। Vamsadhara coming out of Eastern Ghats, Vamsadhara coming out of Eastern Ghats कहां से originate, somewhere around, somewhere around Vamsadhara आपका निकलती है Kalahandi, originates from Kalahandi district. Vamsadhara originates from Kalahandi district of Odisha, of Odisha. Clear है, कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा, याद हो जाएगा आप लोग को। पर ये जो वंशधारा रिवर है, अब ये उड़ीसा से तो निकली, पर ये आपका बिल्कुल जाके गिरेगी आंध्र प्रदेश का जो नॉर्दर्न पार्ट है उसमें से निकलेगी। आपका आंध्र प्रदेश का जो नॉर्दर्न वाला पार्ट है वहां से गिरेगी, इसीलिए ये नॉर्थ आंध्र प्रदेश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वंशधारा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, बल्कि मेन रिवर है of your north and north eastern Andhra Pradesh, that is your Vamsadhara river. Vamsadhara river Telangana में जाएगी क्या? तेलंगाना में जाएगी क्या? कौन बताएगा?
कौन बताएगा? देखिएगा, कौन बताएगा? जाएगी कि नहीं? नहीं जाएगी, अभी और नीचे है, तेलंगाना भी और नीचे है, तेलंगाना इधर पड़ेगा, अभी ये नहीं निकल रही है। तो आपको नाम याद रखना है। नहीं नहीं, रिवर रिवर ऊपर से निकल रही ना आपका, सीधे उड़ीसा से निकली और आंध्र प्रदेश में घुस गई। It will go through Andhra Pradesh, it will go through Andhra Pradesh, और वो कोस्टल पार्ट ऊपर वाला तो ऐसे आ रही है। तेलंगाना ये रह गया, ये ऐसे आ रही है, तेलंगाना यहां पे है, ये ऐसे आ रही है। इसी के तुरंत बाद, वंशधारा के तुरंत बाद एक और रिवर है जो आपको याद रखनी चाहिए, जिसका नाम है नागवली, द रिवर नागवली। बिल्कुल वंशधारा के पैरेलल, बिल्कुल इसके पास में आपका है नागवली रिवर, और बिल्कुल सेम फैशन में जा रही है। क्लियर है आपका? देखिएगा ऊपर से निकल रही है ऋषिकुल्या के, आप नीचे बढ़ते हैं वंशधारा और नीचे बढ़ते हैं, इस नागवली, इस नागवली रिवर। दो नाम अब आप याद रख लीजिएगा। आपका कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है this river of your Vamsadhara, और वहीं से निकलेगी आपकी नागवली भी, नागवली भी वहीं निकलेगी। ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखिए। तेलंगाना अभी आपका थोड़ा वेस्ट में है, आप ऊपर से सीधे उड़ीसा से आप आंध्र प्रदेश का जो बॉर्डर बनता है आप समझ सकते हैं ना, ये उड़ीसा लगभग ऐसे आता है पूरा, और ये वाला जो पार्ट है आपका ये आंध्र प्रदेश का है, तो ये बिल्कुल ऐसे बहेगी। Nagavali river is south of, is south of Vamsadhara, Nagavali is south of Vamsadhara. याद हो गया सबको? नागवली रिवर, जल्दी बता दीजिए याद हो गया तो। नहीं हुआ याद? चलिए इतना याद हो गया। अभी फिर से एक बार रिवाइज कर रहे हैं, देखिएगा। ऊपर से आए थे Damodar, then you saw your Subarnarekha, then you saw your Budhal Banga, then you saw your Brahmani, इसके बाद था Baitarni, फिर आप आ गए थे महानदी, महानदी के जस्ट नीचे था ऋषिकुल्या, द ऋषिकुल्या, और नीचे आप बढ़े कहां पहुंच गए? वंशधारा, वंशधारा रिवर, और नीचे पहुंचे नागवली, नागवली। इतना नाम याद हो चुका है सबको?
फिर से देख लीजिए भाई, अभी याद कर लीजिए, बार बार नहीं होगा, आपके दिमाग में कंफ्यूजन होगा। ओरिएंटेशन देख लीजिए, दामोदर, सुवर्णरेखा, बुद्धलबंगा, Brahmani, Baitarni, महानदी, ऋषिकुल्या, वंशधारा, नागवली, अभी तक आपने देख रखा है। अब तो आपने एक बहुत ब्रॉड रिवर देख रखा है जिसका नाम है गोदावरी, और कृष्णा की तो कोई बात ही नहीं है, ये आपने देख ही रखा है अच्छे से। तो your Godavari and Krishna, your river Godavari and river Krishna, ये आपने देख रखा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। गोदावरी और कृष्णा आप लोगों ने देख रखा है। दामोदर, हाँ, Baitarni is in east of Brahmani. नहीं नहीं, आ, आ, Baitarni ईस्ट मतलब क्या? Brahmani तो आपका पहले ये Brahmani है, फिर ये Baitarni आके जुड़ रही है ना, ये ऐसे है, Brahmani ऐसे ऊपर से जा रही है और ये Baitarni नीचे से जाके जुड़ रही है। Baitarni, Brahmani ऊपर है, Baitarni नीचे है, फिर महानदी है। हाँ, ये सब तो अब आपको पता है, ये सब आपको पता है, इसमें हम लोग ज्यादा नहीं बात कर सकते, अभी आपको ये सब पता है। चलिए कृष्णा के नीचे देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट आपको देखा था। कृष्णा और कावेरी के बीच में कुछ नाम है, जैसे पेन्नार रिवर, पेन्नार आपको पता है, पलार पता भी देख लेते हैं। पेन्नार, हम आपको बस ओरिएंटेशन देख रहे हैं। कृष्णा और कावेरी, कृष्णा और कावेरी के बीच में पेन्नार है, पलार है, पोनैयार है, पोनैयार है, ये थ्री पी है, पेन्नार, पलार एंड पोन्नैयार, पेन्नार, पोलार एंड पोन्नैयार, ठीक है, पेन्नार, पलार एंड पोन्नैयार। कौन सो आपको दिखाए थे दीदी जी? हम पहले वाले में दिखाए थे, गंगा में ही दिखाए थे आपको। पेन्नार, पलार एंड पोन्नैयार, ये याद हो जाएगा ओरिएंटेशन। आइए अब देखते हैं थोड़ा सा पेन्नार के बारे में। The river Pennar कहां पे, किसके साउथ में आप समझ चुके हैं। आप कृष्णा से अब नीचे बढ़े, गोदावरी कृष्णा के नीचे बढ़ रहे हैं तो आपका पेन्नार आता है। पेन्नार को ही कहा जाता है उत्तर पिनाकिनी, द रिवर उत्तर पिनाकिनी, याद रखिएगा, Uttar Pinakini is also called as Pennar, या पेन्नार का नाम है उत्तर पिनाकिनी, ठीक है। कहां से निकलती है? Rises in the Chennakeshava hills, rises in the Chennakeshava hills. अब एक बात तो तय है फिर, अब आपका जब ये पूरा ही मान लीजिए अगर हम ये these are my perhaps broken Eastern Ghats, तो इन्हीं में से आपका निकलेगी तो चेन्नकेशव हिल्स, तो चेन्नकेशव हिल्स कहां पे? अभी जो पेन्नार है आपका ना, इसका फ्लो बड़ा गजब का है। ये निकलती है आपका कर्नाटक से ऊपर जाएगी और फिर जाएगी आपका इस तरफ, निकलेगी कर्नाटक से ऊपर जाएगी और फिर इधर जाएगी। This is your river Pennar. Uttar Pinakini कहा जाता है, बिल्कुल सही है। चेन्नकेशव हिल से निकलती है, पहले आपका ऊपर जाएगी, मतलब सब लोग बैंगलोर पे चले जाइए, बैंगलोर आपका कर्नाटका का ये पार्ट, ऊपर जाइए, यहीं से निकलेगी आपकी पेन्नार रिवर, ऊपर की तरफ जाएगी, फिर आंध्रा में घुसेगी और फिर इधर जाएगी। This is your Pennar river, Pennar river.
ठीक है, मतलब यहां से निकली, ऊपर की तरफ गई और फिर ऐसे जाएगी। This is your river Pennar, river Pennar. ठीक है, अभी एक मूवी आई थी, अभी एक मूवी आई थी और रेड सैंडल वुड की बात हुई थी, देखा होगा। अभी ये मूवी आई थी, देखा होगा आप लोगों ने तो। या सहस्त्रचलाम हिल्स का नाम सुना होगा, the Sahasrachalam hills, the Sahasrachalam hills. हाँ, तो ये मूवी एक्चुअली जो था ये यहीं पे actually this whole region no, ये पेन्नार वाला जो पूरा रीजन है, this is having your Sahasrachalam hills and this is known for your red sandalwood या the red sanders, the red sandals यहीं पे होता है आपका। मतलब इसका थोड़ा सा जो बनता है ना ये, तो इस पेन्नार के थोड़ा सा नीचे देखेंगे ना तो ये आपका रेड सैंडलवुड का पूरा एरिया है, the Sahasrachalam hills, the Sahasrachalam hills. ठीक है, हाँ, सहस्त्रचलाम हिल्स आपका बहुत बड़ा आपका एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, बिल्कुल सही है। अभी बायोस्फीयर रिजर्व का ही बात करेंगे। तो आज आपने देख लिया अपना पेन्नार रिवर, उसके आसपास की कुछ चीजें देख ली हैं पेन्नार, ठीक है। और इसमें कुछ अभी ऐसा याद रखने का नहीं है, बस आपको लोकेशन और वो याद रखना है। पेन्नार के नीचे है पलार, पेन्नार के नीचे है पलार। तो अगर ये पेन्नार है तो पेन्नार तो आपका ऊपर की तरफ निकल के इधर गिर गई पेन्नार। अब इसी के नीचे है आपका Palar, this is your Palar river, Palar. Palar आपका निकलती है जरूर कर्नाटक से, पर ये जाएगी आपका, this goes into your Tamil Nadu, ये तमिलनाडु में चली जाएगी। आपका निकली कर्नाटक से और चली जाएगी in your Tamil Nadu, Palar river. और Palar river makes the border between your Andhra Pradesh जो नीचे वाला पार्ट है और तमिलनाडु के बीच में इतना सा बॉर्डर बनाएगी the river Palar. Is it north to Pennar और साउथ? सहस्त्रचलाम हिल्स आपका साउथ में है, पेन्नार ऐसे जा रही, ऊपर वाला जो पार्ट है इसका पेन्नार है, इसके नीचे आपका सहस्त्रचलाम है, इसके नीचे आपका सहस्त्रचलाम है, ठीक है। तो this is your Palar river. Palar river आपका निकलती है कर्नाटका से और जाके गिरेगी आपका तमिलनाडु में चली जाएगी, तमिलनाडु में चली जाएगी। इसी के जस्ट नीचे देखिएगा फिर से आपका कर्नाटका से निकली पोन्नैयार और चली जाएगी आपके इस तरफ तमिलनाडु में। This is your Ponnaiyar, Ponnaiyar river, तो पोन्नैयार रिवर, पोन्नैयार रिवर। तो आपने देखा है पलार, पोन्नैयार, ऊपर था पेन्नार।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पलार आपका हो गया, निकली आपका कहां से, this Palar is coming out from Karnataka और एकदम आंध्र प्रदेश का बॉर्डर बनाएगी और फिर तमिलनाडु में जाएगी। पोन्नैयार तो सीधा आपका कर्नाटका से निकली और चली जाएगी आपका सीधे इसमें, ठीक है। पोन्नैयार आ गए, पोन्नैयार के नीचे आपको पता ही है आपकी जो बहुत एक बड़ी रिवर है यहाँ पे बह रही है, this river you all know, this is your river Kaveri, this is your river Kaveri. देखिएगा कृष्णा कावेरी के बीच में थ्री पी है, पेन्नार, पल्लार, पोनैयार, पेन्नार, पलार एंड पोनैयार। बस इतना ही याद रखना है, बहुत इसमें याद रखने की चीज है नहीं, ठीक है। कृष्णा कावेरी के बीच में थ्री पी है। थ्री बी कहां है, थ्री बी कहां है, where do I have my three B, ये कहां हो सकता है three B, in between what do I have three B. देखिए ऐसे ही करके आप याद रख पाएंगे। थ्री बी कहां मिलेगा आपको, where do I have my three B, in between what. Three B मतलब बुद्धल बंगा, Brahmani, Baitarni, पर किसके बीच में है ये कैसे याद रखें? दामोदर और महानदी के बीच में, दामोदर के बीच में फिर क्या सुवर्णरेखा नहीं है? सुवर्णरेखा कहां है? सुवर्णरेखा देखिएगा, दामोदर के बाद आप सुवर्णरेखा देख चुके हैं, उसके बाद में आपने थ्री बी की बात की थी, तो ये खत्म होगा जाके सिलसिला महानदी पे, इसके बीच में सुवर्णरेखा और महानदी के बीच में थ्री बी, थ्री बी है, और आपका कृष्णा और कावेरी के बीच में है थ्री पी। डन। नहीं यासिर हामिद जी फिर से देखिएगा, महानदी और हाँ ठीक है ठीक है, आप अच्छा ऐसे बोल रहे हैं, ठीक है बिल्कुल सही है यासिर जी, बिल्कुल सही है, अंकिता जी बिल्कुल ठीक है, आरती जी बिल्कुल ठीक है, या अब आप लोग ठीक हो गए। तो three B three P, three B और थ्री पी याद हो जाएगा। अब कावेरी के नीचे आइए, अब कावेरी के नीचे आइए, देखिए ये एक रिवर है ऐसे निकल रही है, ये रिवर का नाम है वैगाई या वैगय, Vaigai river, the river Vaigai, the river Vaigai, ये तो आप लोग को याद हो जाएगा, वैगाई रिवर। अभी देखिए निकल रही है वेस्टर्न घाट से, वेस्टर्न घाट से निकल रही है और जाएगी आपका इस तरफ, Vaigai river, the river Vaigai. अच्छा एक बात अगर कभी जिंदगी में आपके कोई पूछेगा, संगम लिटरेचर का नाम सुने हैं क्या? संगम सुने ही होंगे। संगम में वैगाई का जिक्र आता है। Your river Vaigai is mention in Sangam literature. इसका वैगाई का मेंशन होता है आपका संगम लिटरेचर में, वैगाई। नहीं, ये निकलती है आपका पूरा वेस्टर्न घाट से ना, इधर से आ रही है। अब देखिए ईस्टर्न घाट क्या आपका ना, ईस्टर्न घाट तो ऊपर से यहीं से चालू होता है, बहुत टूटा टूटा चालू होता है। ये आपका हमने आपको बताया था कावेरी रिवर जो है यहीं पे आपका कौन सा है, नीलगिरी, अपने आपको बताया था नीलगिरी। यही आपका जो नीलगिरी है ये इसको दो भाग में बांट देता है, ऊपर कर्नाटका प्लेटू, नीचे तमिलनाडु वाला बेसिन पार्ट हो जाएगा। ये कावेरी का है।
ठीक है, अब नीचे आप बढ़े, अब ये आपका एकदम एक्सटेंशन हो गया। अब क्या वेस्टर्न घाट से थोड़ा नीचे तक जा रहे हैं, तो comes out from your Western Ghats and it flows towards your, अभी जो निकला हुआ पार्ट होता है ना, ये इसका India का देखिए तमिलनाडु का इतना पार्ट यहां निकलती है ये, ठीक है। It has flown through Vaigai, has flown through Madurai. Madurai आपका कहा जाता है कि वो आपका कैपिटल था, किसका, कौन सा किंगडम था मदुरई, किसका कैपिटल था? पांड्या किंगडम था क्या? Pandyas, the Pandyas kingdom Madurai, the Pandyas kingdom Madurai was flown by Vaigai river, इसीलिए इसका नाम संगम लिटरेचर में आ गया। एक तो पहले हमको लग रहा है थोड़ा सा हिस्ट्री भी, हम हिस्ट्री भी कर दें क्या, मैड ओवर हिस्ट्री भी चालू कर दें क्या? Would you want me to start a mad over history also? अभी देखिए कॉन्स्टिट्यूशन और आर्टिकल और एनसीईआरटी का भी एक आने वाला ऐसा ही थोड़ा सा, मतलब each and every article in sort of thing that we can remember. हो गया इतना याद, चलिए और नीचे आइए। वैगई के नीचे एक और देख लीजिएगा जिसका नाम है इफैया, इसको बहुत नाम से जाना जाता है, तम, तम्रपाणी भी बोलते हैं, तमीरा परणी भी बोलते हैं। This is your Tamira Parani, Tamira Parani या फिर ताम्रपाणी, तमीरा परणी, ताम्रपाणी। अभी देखिएगा नॉर्थ एक्सटेंट और साउथ एक्सटेंट अभी हम सब बात करेंगे, तो अभी परेशान मत होइएगा कि सर ये साउथ में एकदम है क्या। आपका जो एकदम लेटेस्ट जो एक्सट्रीम कंडीशंस होंगे वो आपको बताएंगे। अभी के लिए याद रखिए वैगई के नीचे you have your Tamiraparani, Tamiraparani या ताम्रपाणी, तमीरा परणी या फिर ताम्रपाणी रिवर वैगई के नीचे है। चलिए उम्मीद है आप लोग को कुछ चीजें आज याद हो गई होंगी। एक जल्दी से एक बस रिकैप कर लेते हैं ताकि दिमाग में बैठ जाए। हमने बात की आज दामोदर की, दामोदर के बाद हमने आपसे बात की है सुवर्णरेखा की, सुवर्णरेखा के बाद हमने आपसे बात की है बुद्धल बंगा, बुद्धल बंगा के बाद था Brahmani, Baitarni, महानदी, ऋषिकुल्या, वंशधारा, नागवली, गोदावरी आपको पता है, कृष्णा आपको पता है। इसके नीचे आप आते हैं तो आप थ्री पी पे पहुंच जाते हैं जिसमें है पेन्नार, पेन्नार के बाद आपका Palar, then you have your Ponnaiyar, फिर इसके नीचे आप और आए तो आप मिल गया कावेरी रिवर, कावेरी रिवर के आप और नीचे आते हैं तो आपको मिलता है वैगई, वैगई के sorry this is your Kaveri, इसके नीचे आते हैं तो वैगई और ताम्रपाणी, वेल्लार, वैगई और वैपुर। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना काफी है और अब हम लोग मिलते हैं। I hope the things are setting in your head. I am not rushing off the things, it is setting in your head I suppose. चीजें आपको याद हो रही होंगी। चलिए चलिए बहुत अच्छा है अगर याद हो गया तो। नोट्स इसके हम आपको देंगे अपने चैनल पे। I am trying to prepare some sort of colourful notes ताकि आपके पास रहे और पॉइंटर्स में बस रहेगा, बस पॉइंटर्स यूपीएससी के लिए। ठीक है, तो।
Important case studies as in ethics, you want me to take some ethics thing, ethics के ऊपर? हाँ, करंट अफेयर्स और डोज ऑफ नोट्स तो हो रहा है ना रोज। डोज ऑफ नोट्स चला गया स्पेशल क्लास में, स्पेशल क्लास में कल क्लास हुई थी डोज ऑफ नोट्स की, आप लोग आए नहीं थे, आ जाइएगा आज रात फिर से होगा आपका। 9:45 is the time, 9:45 PM we have dose of notes. और आपका वो भी होगा रात में, आज है मोस्ट प्रोबेबल सीरीज का क्वेश्चन है, आपको हम टॉपिक दिए थे, क्वेश्चन प्रिपेयर करके आइएगा, वही क्वेश्चन हिट करेंगे जहां प्रीलिम्स में आएगा। और आपका करंट अफेयर्स प्रोग्राम ऑल्टरनेट चलता है, एक दिन ये एक दिन ये। डोज ऑफ नोट्स तो हम कोशिश करें डेली कर लेंगे, 9:45 PM। Grand Canyon of India, Gandikota, Pennar river. हाँ ठीक है, देखिए अब ये सब क्या टैग दिया जाता है, बहुत और भी आप समझेंगे तो ग्रैंड कैनियन ऊपर भी कुछ एक दो नाम बोलते हैं लोग, पर ठीक है fine, it's an old one, it's an old one, yes. Ethics, चलिए ठीक है, एथिक्स का I will bring about sort of mnemonics, mnemonics in the sense, देखिए हम कुछ अलग ही चीज करना चाहते हैं, not not what is going on, so that it helps you in some way और द अदर, थोड़ा डिफरेंट करेंगे, विनर्स डू थिंग्स डिफरेंटली। तो एथिक्स का कुछ ऐसा कर लेंगे, maybe that is giving you some keywords और वो आप डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। जैसे हमारा एक बहुत अच्छा एक प्रोसेस था कि I will have some framework being made always for every case study, और वो आप यूज कर सकते हैं। चलिए हम लोग अभी देखिएगा, अब हमारा rivers लगभग हो गया है, हम लोग अब कल वेस्टर्न वाली बस देख लेंगे, छोटी जो rivers है वेस्टर्न देख लेंगे, and then we start with the ranges, hills, ये सब अब हम देखेंगे, ठीक है। यासिर जी, डोज ऑफ नोट्स चला गया है आपका स्पेशल क्लास में, आप या तो ऐप डाउनलोड करके हमको फॉलो कर लीजिए। सब लोग पहले तो अनअकैडमी में फॉलो करना चालू कर दीजिए, हम जो भी चीज बनाएंगे आपको नोटिफिकेशन चला जाएगा, so try to follow me there, आप वहां फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, you can follow me there. हाँ, और उसमें हम आपका dose of notes, current affairs, most probable series सब कर रहे हैं, तो आप वहां पे हमको देख सकते हैं आराम से। It's free of cost, nothing, आपको कुछ उसमें करना नहीं है, ठीक है। तो thank you so much, take care, अपना ध्यान रखिएगा। और किसी को भी कोई Subscription लेना हो तो बहुत अच्छा भी ऑफर चल रहा है, CMC कोड डालेंगे सरप्राइज डिस्काउंट मिलेगा, आज एक दो दिन में अभी है ऑफर। आप स्पेशल क्लास मेरा देख ही रहे होंगे, रात में 9:45 से चालू हो जाता है, 9:45 पे भी है, 11 बजे भी चलता रहता है। प्रिया जी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे हम भेजने वाले हैं। ऑप्शनल का आपका 2292 पर मंथ पड़ता है, वैसे आप CMC जैसे ही लगाएंगे आपका पड़ जाएगा 2063 पर मंथ। एंड मेगा टेस्ट सीरीज 15 क्वेश्चन 15 मिनट में आप कर सकते हैं। The Hindu goes on for every Monday, तो मतलब ये हर वीकडे में आपका जीएस चलता है और हर सीसेट आपका हर सैटरडे को चलता है। एंड आइकॉनिक जिसको लेना है, you want me to mentor you, तो आप ले सकते हैं, CMC कोड डाल के आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं, अभी बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है। और this batches have already started, और अभी हमारा अगले हफ्ते भी, इस हफ्ते भी मतलब बैच चालू होने वाला है। मिशन 22-23 के लिए भी, एक्सपेडिशन 22-23 और लक्ष्य 22-23 के लिए भी होने वाला है।
ठीक है। और बहुत अच्छा अभी ऑफर चल रहा है, तो आपको जो भी कॉस्ट पड़ेगा आप CMC जैसे ही लगाएंगे वो 20% ऑफ हो जाएगा। अभी अभी दो दिन के लिए और है ये, तो आप लोग को जिनको लेना है ले लीजिए। Thank you so much, take care, अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, निरंतरता ही आपकी सफलता की कुंजी है और हम आपके साथ हैं। किसी भी आप जो एकेडमिकली आपको जो सपोर्ट चाहिए, I will be there with you, any subject you want to. My core is perhaps geography, optional geography, current affairs और essay, but I will try to have everything for you. बहुत बहुत अपना ध्यान रखिएगा, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, ध्यान रखिएगा।